ओम श्री गणेशाय नमः। जय भोलेनाथ, जय Shiv Shakti। Welcome back to our channel. आज हम एक वीकली रीडिंग करने जा रहे हैं पाइसेस साइन के लिए, जिसमें हम देखेंगे कि ये हफ्ता आप सब लोगों के लिए कैसा रहेगा। ये एक जनरल रीडिंग है और उन सब के लिए है जो इस टाइम वीडियो को देख रहे हैं, चाहे आप बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, मेल फीमेल कोई भी देख रहा है। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आ रहे हैं, वेलकम यू. चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और बाकी की जो डिटेल्स हैं अपॉइंटमेंट के लिए वो ऊपर स्क्रीन पर आ रही हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। डेली tarot reading के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की reading on a very positive note और देख लेते हैं कि पाइसेस ये हफ्ता ओवरऑल एनर्जी क्या रहने वाली है for all the people watching this video right now. आपके लिए ओवरऑल एनर्जी क्या रहने वाली है। Okay, so Pisces, I think it's about opening up, communication, ठीक है, जहाँ बोलना है, बात रखनी है और बीइंग मोर असर्टिव, ओपन, ठीक है, चीज़ों को लेके। आई थिंक आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकल के, it's about freedom of speech, ठीक है, कनेक्टिविटी, लो, लोगों से बात करना, कनेक्ट करना, एंड आई थिंक बहुत सारे लोगों से आप मिल सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं, अपनी बात रख सकते हैं, अपना मुद्दा रख सकते हैं सामने। तो ये एनर्जी, ब्यूटीफुल एनर्जी हमें दिखाई दे रही है for all you people. And moreover it's also about taking step forward also, कि किसी चीज़ में uh, आपने स्टेप फॉरवर्ड करना है और ये चीज़ है जो नए दरवाजे खोल रही है। फॉर एग्जाम्पल कुछ लोग, हो सकता है it's about positive, using positive affirmations, ठीक है, uh, बहुत ज़रूरी होता है। कई बार कई बार जब आप लो फील करते हैं, नेगेटिव हो जाते हैं, तो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है उस टाइम पे कि आप पॉजिटिव एफर्मेशंस यूज़ कीजिए, आपको बहुत हेल्प कर सकता है, आगे आपको मोटिव मोटिवेट कर सकता है, एक बैलेंस लेके आता है। और इससे क्या होता है कि जो ब्लॉक्ड डोर्स होते हैं वो ओपन होते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं नंबर 32 इक्वल्स टू 5, ठीक है, 5 that means a transformation, change. इस हफ्ता, ये जो हफ्ता है आपके लिए कोई चेंज लेके आ सकता है। एंड आर्कएंजल गैब्रियल हैं तो जो आपको हेल्प कर रहे हैं कि कहाँ क्या बोलना है, कैसे बोलना है, आपको हेल्प कर रहे हैं, आपको मोटिवेट कर रहे हैं, आपको गाइड कर रहे हैं टुवर्ड्स द राइट पाथ, या जो भी आपके एंजल्स हैं जिनको भी आप, जिनमें भी बिलीव करते हैं। सो डेफिनेटली कोई you know यहाँ पे लॉक्ड डोर है जो खुल रहा है, कोई दरवाज़ा है जो खुल रहा है, वो आपको आगे चल के पता चलेगा। वाई? Because lot of like हो सकता है कोई रिलेशनशिप uh, के पॉइंट ऑफ व्यू से इस रीडिंग को देख रहा हो, या हो सकता है कि कोई करियर पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहा हो, सो एनीथिंग, या बच्चे हैं जो अपनी स्टडीज़ के उस पर देख रहे हैं, ठीक है। सो इसका मतलब ये है कि अगर आप इस चीज़ को फॉलो करते हैं, ठीक है, कॉन्सेंट्रेटिंग क्या बोलना है, कैसे बोलना है, फ्रीडम ऑफ स्पीच, ठीक है, कनेक्टिविटी, और या थ्रोट चक्रा पे, you know throat चक्रा के लिए अगर आप मेडिटेशन करते हैं तो I think it's going to really help you. चलिए अब हम बात करेंगे आपके रिलेशनशिप सेक्टर की, ओके, <clears throat> कि पाइसेस के लिए ये जो रिलेशनशिप सेक्टर है जो हमेशा ही कॉम्प्लिकेटेड रहता है, अभी करंट सिचुएशन क्या है आपके और आपके पार्टनर के बीच में Pisces? Okay, so waiting for a message और अ कॉल, या सोच रहे हैं कि मैसेज करें कि ना करें क्योंकि सामने वाला बड़ा स्टबन है, ठीक है, और या हो सकता है आपको ऐसा लग रहा है तो आप भी अपने आप को थोड़ा सा कंट्रोल्ड रख रहे हैं, ठीक है। पाइसेस ऐसी वाली एनर्जी हमें दिखाई दे रही है और same is with your partner, हो सकता है उनकी भी ऐसी एनर्जी हो। आपकी एनर्जी क्या है Pisces? I think it's about you are like आपने गिव अप कर दिया है, आपको लगता है कि आपको क्लैरिटी मिलेगी, ठीक है, नहीं तो ना सही, गुड तो टाटा बाय बाय, वो वाली एनर्जी पाइसेस की तरफ से। और, और आप अपने में मस्त हैं, यू आर होल्डिंग इमोशंस और आप अपने में हैं कि ठीक है, आप अपने जो सीक्रेट्स हैं आपके मन में जो है आपने कर लिया बात जो कर लिया, लेकिन अब आप और आगे ज़्यादा नहीं बढ़ने वाले। That kind of energy I am getting from Pisces because आप बहुत क्लियर हैं कि आपको क्या चाहिए, कैसे चाहिए। ऑन द अदर हैंड आपके जो पार्टनर है, I think of course they are hiding something, या तो हो सकता है वो हाइड कर रहे हैं कुछ आपसे, या हो सकता है ये पर्सन ऑलरेडी पास्ट बर्डन बहुत कैरी कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास है दो चीज़ें हो सकती हैं, उनकी लाइफ में कोई है जो आपसे छुपा रहे हैं, ठीक है, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स एनर्जी यहाँ पे आ रही है, या कुछ के लिए हो सकता है इट्स अबाउट कि ये पर्सन की लाइफ में ऑलरेडी बड़ा बर्डन आप देख सकते हो, कितना प्रेशर है इस पर्सन के ऊपर, ठीक है। अब बर्डन है, अब वो झूठ बोलने का बर्डन हो सकता है, या हो सकता है कि you know उनकी लाइफ में कुछ चीज़ें हैं जो वो uh, संभाल नहीं पा रहे हैं और वेट कर रहे हैं। इस पर्सन का नेक्स्ट मूव क्या होने वाला है? ओके, टू ऑफ कप्स, इसका मतलब होता है हो सकता है आप लोगों की कोई हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन हो, बात हो, ठीक है, और कम्युनिकेशन हो सकती है कल को, ठीक है, uh, शायद हो सकता है। बट द प्रॉब्लम इज़ कि uh, ये पर्सन कम्युनिकेट करते हैं लेकिन uh, विश्वास नहीं कर पाते हैं, ठीक है। बात तो कर लेते हैं आपसे लेकिन फिर वो कहीं बढ़ता नहीं है रिलेशनशिप, बात हो जाएगी लेकिन दे फील सो होपलेस और फिर वो लो फील कर uh, क्यों? क्योंकि उनकी लाइफ में मैंने आपको बोला ना थ्री ऑफ कप्स एनर्जी, इसका मतलब ये है कि शायद है कोई एक्सटर्नल फैक्टर, ठीक है। अब मैं ये बोलूँगी थर्ड पार्टी तो आप कहेंगे why are you using this word, तो जिनको नहीं आ, मतलब नहीं क्लियर हो रहा तो थर्ड पार्टी मैं आपको यहाँ बता देती हूँ कि इसका मतलब कि और बहुत बातें हैं या और बहुत चीज़ें हैं या और बहुत लोग हैं आप लोगों के बीच में जो शायद हो सकता है क्लियर नहीं बता पा रहे हैं आपको, इस वजह से ये पर्सन बार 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 उस थर्ड पार्टी में फंस जाते हैं, ठीक है, और उस वजह से आप लोगों का रिलेशनशिप डिले हो रहा है। क्या वो उसमें से निकल पाएंगे? ऑफ कोर्स वो निकल पाएंगे, नाइट ऑफ कप्स है, बट अब उस चीज़ को कितना टाइम लग जाए वो हम कुछ नहीं कह सकते, और तब तक पाइसेस उनको वो टाइम दे वो भी कुछ कह नहीं सकते। So I think it's about कि uh, बातचीत, मुझे ऐसा लगता है कि किसी के थ्रू या कोई उनको समझा रहा हो या आप किसी को you know uh, मतलब आप किसी से बात कर रहे हो तो हो सकता है कि आप लोगों की कोई किसी के थ्रू बात हो या कुछ ये रिलेशनशिप जो है वो सॉर्ट सॉर्ट आउट हो, ठीक है। अब वो कोई भी है, हमारे पास यहाँ पे कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस एनर्जी आ रही है, फायर एनर्जी बहुत आ रही है जिनके साथ भी आप डील कर रहे हैं, ठीक है। फेलो वाटर साइन या फायर साइन हो सकते हैं जिनके साथ आप डील कर रहे हैं। बिट्रेयल, आई थिंक pisces happy feel नहीं कर रहे हैं। <clears throat> देखिए देखिए ब्लॉकेज आ रही है, इसका मतलब ये आप लोगों की बात नहीं हो रही है, कम हो रही है, जो भी है। और बिट्रेयल है यहाँ पे, इसका मतलब कुछ एंड, मतलब कोई बात आपकी किसी मतलब you know abrupt note पे बंद हुई है और आप उस चीज़ का वेट कर रहे हैं। सो, अब टोटली जो सिंगल pisces है उनके लिए क्या है भाई, सिंगल pisces थोड़े से क्लोज्ड ऑफ हैं, I think अपने करियर पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और थोड़ा सा रेजिस्ट कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं। उनको लगता है कि कोई अच्छा आ, कोई समझ आएगा तो ठीक है, वेट कर रहे हैं। अभी फ़िलहाल <clears throat> सिंगल pisces का जो है ना वो फोकस अपने काम पे है, फाइनेंसेस पे है, जॉब पे है, ठीक है। And they are waiting for something to happen. अचानक से कुछ उनको लगता है कि उनकी लाइफ में कुछ हो जाएगा तो देखी जाएगी, भगवान अपनी तरफ से कोई ना कोई एकदम से you know कोई आ जाएगा। वो जैसे वो मूवीज़ में होता है ना, तो Pisces are dealing with that कि ठीक है आना होगा तो आ जाएगा, लेकिन pisces अभी मूड में नहीं है किसी के पीछे भागने के। तो ऐसी वाली एनर्जी है। या शादी तो होनी ही है सबकी एक दिन, तो वो सन वाली एनर्जी है। हाँ वो बात अलग है, <clears throat> देखिए वो बात अलग है आ, कि आ, कई लोग नहीं आ, खुद भी नहीं करना चाहते, तो वो दैट्स अ सेपरेट इशू। और कुछ लोग हो सकता है कि मैरिड हैं ऑलरेडी, तो ये सिचुएशन उनकी भी हो सकती है कि अपने पार्टनर के साथ थोड़ी सी ऐसे if and but चल रही है, so you will be getting back together. कुछ चैलेंजेस हो सकते हैं, ठीक है, मनी से रिलेटेड, जॉब से रिलेटेड, लोगों से रिलेटेड, तो ठीक है वो टाइम दीजिए, थोड़ा टाइम लग रहा है पर सॉर्ट आउट हो जाएंगे। Otherwise choice is yours, Pisces choice आपकी है कि आपको आगे बढ़ना है, नहीं बढ़ना है, वेट करना है, नहीं करना है, टोटली अप टू you, क्योंकि ऐसी एनर्जी आपकी दिखाई दे रही है, ठीक है। सिंगल्स के लिए भी वही एनर्जी दिखाई दे रही है, स्पेशली सिंगल्स के लिए या जो लोग लव रिलेशनशिप में हैं। बाकी जो लोग मैरिड हैं तो उनके लिए तो इट्स ऑल अबाउट कि बात को बस छोड़ दें, you know. अगर आप पास्ट की बात को लेके बैठे रहेंगे तो इट्स अबाउट uh, कि बात को you know always like जो भी टॉपिक है जो आपको लगता है कि प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा है उसको जाने दीजिए, गिव अप कीजिए, ठीक है, जितना एटलीस्ट ट्राई कीजिए। तो वो एनर्जी हमें pisces के लिए दिखाई दे रही है। सो, ये हफ्ता तो ऐसा हो गया। तो अगर बात नहीं हो रही है, नो कॉन्टैक्ट जोन है, कुछ भी है, बिट्रेयल है, सामने वाला पर्सन कुछ बातें छुपा रहा है, टाइम तो देना पड़ेगा आपको pisces. चलिए career, oh career wise energy flow हो रही है भाई। करियर वाइज ये हफ्ता कैसा रहेगा pisces के लिए? ओह, तो यहाँ पे हमारे पास स्टार एनर्जी आ रही है, इसका मतलब है बड़ी धमाकेदार शुरुआत होती हुई दिखाई दे रही है इस हफ्ते की। ऐसा लगता है कि आपने कुछ बहुत सोचा समझा है and now God is giving you chance, okay, आपको भगवान चांस दे रहे हैं to move forward, to prove yourself. Star is also about like कुछ हटके कर रहे हैं, कुछ बहुत अच्छा कर रहे हैं जो लोग देख रहे हैं, पीपल आर लुकिंग या people will look to you, ठीक है। हमारे पास यहाँ पे गणेश जी की एनर्जी भी दिखाई दे रही है ऑफकोर्स।
Okay, so it's about blessing. So कि ये आप अचीवमेंट कह सकते हैं या क्विक स्टार्ट या कुछ माइंड में आया है, भगवान आपके साथ हैं, आपको मौका दे रहे हैं, आपको चांस दे रहे हैं और मैं क्या बोलूँ। सो, ये एक शुरुआत हो सकती है, रीस्टार्ट हो सकता है, या idea, like some idea coming up to you, आप उस पर काम कर रहे हैं, उस पर मेहनत कर रहे हैं। All in all again seems to be a very good energy. अगर हम करियर पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, लव से ज़्यादा अच्छी मुझे ऐसा लग रहा है करियर की एनर्जी दिखाई दे रही है for all the Pisces people. तो I think कि आपको उस uh, मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए एंड आप कॉन्फिडेंट फील कर सकते हैं इस हफ्ते बहुत ज़्यादा। क्यों? क्योंकि आपको लगता है कि ये मौका मिला आपको, you know again like God is helping you और हेल्पिंग हैंड या कुछ भी है, या अचानक से कोई अपॉर्चुनिटी आती हुई दिखाई दे रही है, या हो सकता है it's about you know very good energy, bad phase end हो रहा है या कुछ चेंज हो रहा है, ऑफ कोर्स कुछ चेंज हो रहा है आपके करियर में, you know of course transformation का हफ्ता है, uh, हफ्ता दिखाई दे रहा है, चेंज दिखाई दे रहा है। बैड पीरियड में से निकल रहे हैं या कुछ प्रॉब्लम थी उसको फेस करके आगे बढ़ रहे हैं, चैलेंजेस थे बट वो सब कुछ एंड हो रहा है, ठीक है। ऑफ कोर्स यहाँ पे हमारे पास देखिए, मुझे ऐसा लगता है कुछ था, प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी, three of swords, very painful. हो सकता है पिछले कुछ दिन आपने बहुत ही uh, उदास होकर या निराश होकर निकाले हैं, बट कोई बात नहीं, जो आने वाला ये हफ्ता है it's going to be good for you. हमारे पास स्टार एंड then victory, इसका मतलब है कि भाई देखिए लोग बहुत जलते हैं आपसे, लोगों की नज़र से बच के रहिए, मैं ये कहूँगी। और you know फालतू में आ, जो लोग आपको लगता है कि इनकी इंटेंशन नहीं अच्छी है तो प्लीज़ उनसे दूर ही रहिए, मैं आपको ये कहूँगी। It's not good for you, it's not healthy for you. Otherwise yes, कुछ ऐसा कर रहे हैं कि जो लोगों की नज़रों में बने हुए हैं आप पाइसेस, तो इसका मतलब ये है कि आप बहुत अच्छा कर रहे हैं तभी लोग जेलस कर रहे हैं और maybe people looking up to you. तो नज़र दोष से बच के रहिए, बहुत ज़्यादा ओवर इंडल्ज मत कीजिए, ठीक है। अपने काम पे फोकस कीजिए, आगे की तरफ बढ़िए। ये हफ्ता आपको मौका दे रहा है दोबारा से टू रीस्टार्ट थिंग, because ये इस यू नो फेज़ में से आप निकल रहे हैं। तो इन सब चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखिए। अब गाइडेंस बहुत इंपॉर्टेंट है uh, कि पाइसेस के लिए चाहे रिलेशनशिप हो या career, what's the guidance. Okay okay, relationship की बात करें, इट्स अबाउट मिसिंग पीसेस जो जुड़ रहे हैं, ठीक है। ऑफ कोर्स यहाँ पे हमारे पास कंप्लीशन, एक साइकिल जो है वो एंड हो रहा है। मुझे I don't know, uh, कुछ ऐसा लग रहा है कि आपकी लाइफ में it's like a world card, ठीक है, uh, कुछ दुनिया बदल रही है, ऐसा लगता है कुछ चेंज हो रहा है, ठीक है। आने वाले समय में हो सकता है, but yes your world is changing Pisces, you are changing, आप बदल रहे हो, आपकी लाइफ बदल रही है। आने वाले टाइम में रिलेशनशिप बदल सकते हैं, ठीक है, चेंज हो रहा है कुछ। और कुछ लोग हो सकता है आने वाले वक्त में कहीं शिफ्ट हो सकते हैं, कहीं मूव हो सकते हैं अपने पार्टनर के साथ। ऐसी एनर्जी हमें पाइसेस के लिए दिखाई दे रही है। Okay, now coming back to the career point, मुझे ऐसा लगता है कनेक्ट विद द सोर्स, ठीक है। आई थिंक आपको बार बार आगाह किया जाता है कि अपने काम पे फोकस कीजिए, अपने काम पे फोकस कीजिए, इधर उधर भटकिए मत, ठीक है, ख्याल रखिए। वाई? बिकॉज uh, मुझे ऐसा लगता है कि आप बहुत जल्दी uh, लो हो जाते हैं, या हो सकता है कि एक्स्ट्रा you know What we say the out of the way जाके लोगों की हेल्प करते हैं। और ये जो चीज़ है वो आ, शायद हो सकता है लोग अप्रिशिएट नहीं करते, ठीक है, और लोग आपका बुरा चाहते हैं, जो वट एवर, ठीक है, कॉन्स्पिरेसी ये वो, अपने काम पे फोकस कीजिए। That is most important right now for all the Pisces people, ठीक है। तो ये थी connecting with the source. Again हमारे पास ये वर्ड आ रहा है connect with the source, connect, इसका मतलब है कि जो शुरुआत की है आपने, जो आप काम कर रहे हैं, जो आप अपना पर्पस फॉलो कर रहे हैं, उस पर फोकस कीजिए, बजाय कि इधर इधर इधर, no, just focus, you know, आपका जो फोकस है वो अपने काम पे होना चाहिए। So this is what we are getting for all you people. I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो और हमें कमेंट करके बताइए कैसी लगी। मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम, टेक केयर।